ये नजारे देखें, ये टूरिज्म के एड्स देखिए, ये आर्काइवल वीडियोस देखकर शायद अटपटा सा लगे, लेकिन है तो ये Pakistan से ही। हाँ, एक अलग टाइम से, एक अलग जमाने से, जब Pakistan एक प्रोग्रेसिव और इंक्लूसिव देश हुआ करता था, जो आधुनिक भी बन रहा था, अपने कल्चर को भी बचा रहा था, अपनी डाइवर्सिटी को भी रिस्पेक्ट करता था। अपने अमेजिंग Pakistan एड्स में अपने मॉस्क के साथ साथ तक्षशिला के पोस्टर भी छापता था, बुद्ध की बातें भी होती थी। एक अरसा ऐसा जब Pakistan की per-capita income यानी कि वहां की औसतन आमदनी India की बराबरी करती थी और कभी-कभी तो हमसे भी ज्यादा थी। Pakistan एक टाइम पे one of the fastest growing economies in the world हुआ करता था, उसके GDP के चर्चे दुनिया भर में थे। Pakistan वो देश जिसके फाउंडिंग फादर jinnah ने 11 अगस्त 1947 में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कहा था कि Pakistan एक ऐसा देश होगा जहां कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, अलग-अलग कम्युनिटीज के बीच में कोई भेदभाव नहीं होगा, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स होगा और हम सब इक्वल सिटीजन्स को इक्वल राइट्स देंगे। लेकिन आज उसी Pakistan में हिंदू माइनॉरिटी और सिख माइनॉरिटी को टारगेट किया जाता है, उन्हें दुश्मन बना दिया जाता है, उन पर बुलडोजर चला दिया जाता है, उनके हक कुचले जाते हैं और उनकी दुहार सुनने के लिए कोई भी नहीं। एक टाइम पे प्रोग्रेसिव वेस्ट का चहीता Pakistan आज एक टेरर स्टेट, एक टेरर हेवन कहलाया जाता है, एक फाइनेंशियल ग्रे लिस्ट में डाल दिया जाता है। बहुत बड़ी तादाद में Pakistan के लोग सड़कों पर प्रोटेस्ट करने उतर आते हैं। वहां की जनता अब बस टूरिस्ट्स, आईएमएफ के बेलआउट्स और ह्यूमन राइट्स का बस इंतजार ही कर रहे हैं। Pakistan में आज डेमोक्रेसी का गला घोटा जा रहा है, मीडिया पर्सन्स का मुंह बंद किया जा रहा है और ऑपोजिशन मेंबर्स को जेलों में ठूसा जा रहा है। जैसे कि former Pakistani prime minister Imran Khan ने हाल ही में जेल से अब यह बयान दिया है कि Pakistan में आने वाला जो इलेक्शन है वो एक बहुत बड़ा ढकोसला होगा। आखिर ऐसा हुआ क्यों कि Pakistan के जज्बात, उसके हालात इस तरीके से बदल गए? क्या कभी असली इंक्लूसिविटी और डेमोक्रेसी Pakistan में थी क्या, या ये एक वेस्टर्न कॉन्सेप्ट ऑफ डेमोक्रेसी है जो Pakistan पर ठूसा गया था, जो वहां के लोगों को मंजूर होने वाला नहीं था? अगर इंक्लूसिव डेमोक्रेसी थी किसी टाइम पर तो वो गई कैसे? कौन निगल गया उसे, आर्मी या धर्म के ठेकेदार? और Pakistan की आवाम वो क्या कर रही थी जब देश का इस तरीके से बेड़ा गर्क हो रहा था? वो कौन सी गलतियां हैं जो Pakistan ने की जिसे किसी भी देश को दोहराना नहीं चाहिए अगर तबाही से उसे बचना हो तो? जानते हैं ये सब आज के deshbhakt एपिसोड में।
1960s में Pakistan की इकोनॉमिक ग्रोथ को एक मिरेकल समझा जाता था। 1960 से 65 के बीच में Pakistan की GDP एनुअली 4.8% से बढ़ती है। उस टाइम पे India की ग्रोथ एनुअली करीबन 3% से ज्यादा नहीं थी। वही वेस्टर्न पब्लिकेशंस जो India की स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ को हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ बुलाते थे, India का मजाक उड़ाते थे, वही पब्लिकेशन Pakistan को Asian role model का टैग देते थे। South Korea से कंपैरिजन होता था। देख लीजिए, 18 जनवरी 1965 न्यूयॉर्क टाइम्स लिखती है, Pakistan एक ऐसा इकोनॉमिक माइलस्टोन पर पहुंच सकता है जो अब तक सिर्फ एक और देश पहुंच पाया है, और वो है यूनाइटेड स्टेट्स। लंदन की टाइम्स अखबार भी 1966 में यही गुणगान करती है, कहती है Pakistan का development एक बेहद रिमार्केबल मिसाल है कि नेशन बिल्डिंग किस तरीके से की जा सकती है। 1958 तक Pakistan में एक अनइलेक्टेड डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल एलीट का एक बहुत स्ट्रांग कंट्रोल था। काफी करप्शन, काफी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थी, jinnah बहुत जो अनटाइमली डेथ हुआ था उनका। पर जब 1958 में पाकिस्तान आर्मी जनरल ayub khan ने पावर अपने हाथ में ले ली और कुछ ऐसे कदम लिए कि लग रहा था कि Pakistan अब तरक्की के राह पर चल दिया। ayub khan ने लैंड रिफॉर्म्स किए, एक ग्रीन रेवोल्यूशन, Pakistan का ग्रीन रेवोल्यूशन उन्होंने अपनाया, जिससे Pakistan पंजाब एरिया में एग्रीकल्चर ग्रोथ काफी तेजी से इंक्रीज हुई। इस टाइम के दौरान जब India नॉन अलाइंड मूवमेंट कर रहा था, उसी टाइम Pakistan ने अपने आप को यूएस के साथ एलाई कर दिया, यूएस की गोदी में जा बैठा। अब गोदी पर बैठा तो इसके लिए उसे ढेर सारा इकोनॉमिक लॉली नहीं, लॉलीपॉप नहीं, ढेर सारा इकोनॉमिक एड मिला। फॉर एग्जाम्पल 1963 में अमेरिका ने Pakistan को 360 मिलियन डॉलर्स दिए। अगर आंकड़ों की बात करें तो आज तक के डेट में अमेरिका ने Pakistan को 70-80 बिलियन डॉलर्स दिए हैं एज एड। अब आप शायद इसको भीख मान लीजिए, लेकिन जो इनिशियल एड मिला था Pakistan ने उस फॉरेन एड के साथ डैम्स, रोड्स, दूसरे इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स का निर्माण किया, जिससे एक्सप्लोसिव ग्रोथ पॉसिबल हुई थी उस टाइम के लिए। अब वो ग्रोथ आर्टिफिशियल थी, सुपरफिशियल थी, उस पर डिबेट हो सकता है, लेकिन GDP जरूर बढ़ी थी। और सिर्फ इकोनॉमिक ग्रोथ ही नहीं, प्रोग्रेसिव सोशल चेंजेस लाने की भी कोशिश की गई थी। 1961 में ayub khan ने मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस लागू किया। उस जमाने के लिए एक बहुत बड़ा और बहुत प्रोग्रेसिव कदम था। Age of consent for marriage, laws relating to divorce, maintenance, सबके हवाले से महिलाओं के अधिकार बढ़ाए गए, ज्यादा प्रोटेक्शन मिली उन्हें। ayub khan ने इस्लामिक फंडामेंटल ग्रुप्स के खिलाफ, उनके खिलाफ लोहा लेकर फैमिली प्लानिंग लॉज भी इंट्रोड्यूस किए। तो उस समय Pakistan धर्म नहीं, एक प्रोग्रेसिव स्टेट के तरफ जा रहा था।
हमने जो एपिसोड की शुरुआत में आपको नजारे दिखाए थे वो इसी जमाने से ही हैं। पाकिस्तान इंटरनेशनल लेवल का एक मॉडल स्टेट बन रहा था, पाकिस्तान का सॉफ्ट पावर भी बढ़ रहा था, म्यूजिक, टीवी शोज पॉपुलर हो रहे थे और स्पेस प्रोग्राम और न्यूक्लियर प्रोग्राम की शुरुआत भी इसी समय हुई। 1968 में ayub khan ने अपने 10 साल के रूल को डेकेड ऑफ development सेलिब्रेट करने का ऐलान किया कि पाकिस्तान जल्द ही अब एक सुपर पावर बनने वाला है, एक डेवलप्ड और मॉडर्न देश बनने वाला है। मगर पाकिस्तान और ayub khan का यह सपना बहुत जल्द टूटने वाला था। जब अथॉरिटेरियन रूल में लोगों का सब्र का बांध जब टूटता है ना, क्योंकि आप उन्हें कुछ बोलने नहीं देते हो, लेकिन जब वो बांध टूटता है तो सैलाब ही आता है। देश की GDP तो तरक्की पर थी, लेकिन लोगों के पास खाना खरीदने के लिए पैसे तक नहीं थे। फूड इन्फ्लेशन को पॉलिटिकल मुद्दा बना के जुल्फिकार अली भुट्टो ने देश भर में आंदोलन किया और उधर बांग्लादेश में भी उथल-पुथल चल रहा था। पब्लिक का आक्रोश देखने के बाद ayub khan ने 1969 में इस्तीफा दे दिया। इलेक्शंस का एक ऐलान हुआ कि अब इलेक्शंस होंगे। 1970 में इलेक्शंस होते हैं जिसका नतीजा एक्सेप्ट नहीं होता है, क्योंकि इलेक्शंस में जीत ईस्ट पाकिस्तान से आवामी लीग की होती है with an absolute majority of 160 seats. Zulfikar Ali Bhutto की पीपीपी सिर्फ 81 सीट्स जीतती है वेस्ट पाकिस्तान में, लेकिन जो एलिट्स हैं वो नहीं चाहते थे कि ईस्ट पाकिस्तान, माने आज का बांग्लादेश, वहां से आकर लोग फेडरल गवर्नमेंट पर राज करें, उन पर राज करें। उन्होंने ये बात अपनी ईगो पे ले ली। ये मेन मुद्दा बनता है, मेन वजह बनती है वेस्ट और ईस्ट पाकिस्तान के स्प्लिट का in the creation of Bangladesh. 1971 के सिविल वॉर के बाद पाकिस्तान के दो टुकड़े होते हैं, बांग्लादेश का क्रिएशन होता है, 5 लाख लोगों की अनफॉर्चुनेटली जान जाती है और कुछ ही सालों में साउथ एशिया का मॉडल स्टेट एक बास्केट केस, एक भिखारी स्टेट के तरफ बस अपना सफर शुरू कर चुका होता है। लेकिन ऐसा होता क्यों है? क्या इसे रोका नहीं जा सकता था? पाकिस्तान के डाउनफॉल के पीछे कुछ बुनियादी मसले हैं। उनमें से एक और सबसे इंपॉर्टेंट फंडामेंटलिज्म है और इस फंडामेंटलिज्म के भी बहुत सारे पहलू हैं, एक एक करके आपको समझाने की कोशिश करते हैं। पहला पॉइंट यह है कि पॉलिटिकल पावर को कॉन्सेंट्रेट करना, one nation one religion one leader. Pakistan शुरू से ही डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर्स को अंडरमाइन करते आया था। शुरुआत से ही डिसेंट को मिलिट्री और पुलिस के जरिए कुचला जाता था। jinnah के टाइम से ही प्रॉब्लम शुरू हो गई। आजादी के बाद उन्होंने खुद को पाकिस्तान का गवर्नर जनरल या सुप्रीम लीडर अपने आप ही घोषित कर लिया। कोई इलेक्शंस तब नहीं हुई थी। और फिर सुप्रीम लीडर jinnah ने बलोचिस्तान में, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में पॉलिटिकल ऑपोजिशन को जेल किया, उन पर गोलियां बरसाई, अनगिनत ह्यूमन राइट्स वायलेशन किया। उस समय की सोच यह थी कि देश के एक कोने में लोगों को हम कुचल रहे हैं, देश के एक कोने में आग लगी है, कौन सी बड़ी बात है, होने दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इन द लॉन्ग रन।
इसी फंडामेंटलिज्म का दूसरा पहलू था लिंग्विस्टिक और कल्चरल फंडामेंटलिज्म। वन लीडर के साथ one nation one language one nation one culture policy उसको लागू करना। डाइवर्सिटी को सप्रेस करने की कोशिश की गई ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान में। इसका बेस्ट एग्जांपल अगर आपको हम दें तो jinnah अपने पूरे कार्यकाल में बस एक बार, एक बार ईस्ट पाकिस्तान गए, और जो आज बांग्लादेश है, और वहां जाकर उन्होंने 1948 में कह दिया कि भाई पाकिस्तान की नेशनल लैंग्वेज सिर्फ और सिर्फ उर्दू होगी, बंगाली को इक्वल दर्जा नहीं दिया जाएगा। इस मास्टर स्ट्रोक के चलते ईस्ट पाकिस्तान में काफी प्रोटेस्ट हुआ, लोगों ने इसका बहुत ज्यादा विरोध किया। jinnah की 1948 में जब मौत हो जाती है उसके बाद पुलिस इंटरवेंशन लेकिन तब भी तगड़ा चलता रहा। 23 फरवरी 1952 में ढाका यूनिवर्सिटी के कई प्रोटेस्टिंग छात्रों पर पुलिस ने गोलियां चलाई और सैकड़ों स्टूडेंट्स को मार डाला। जहां भी आप लोगों का धर्म या उनकी भाषा जबरन तरीके से दबाने की कोशिश करते हो ना, उसका अंजाम शॉर्ट नहीं तो लॉन्ग टर्म में बहुत बुरा ही होता है। यही विधि का विधान है। लेकिन पाकिस्तान में यह बात समझने या समझाने वाला कोई नहीं था। तीसरा पहलू है religious fundamentalism, one nation one religion. 1953 में लाहौर में एंटी अहमदिया राइट्स होते हैं, सैकड़ों अहमदिया को मौत के घाट उतार दिया जाता है और लगातार देश में कट्टरवादियों का इन्फ्लुएंस बढ़ता रहता है पाकिस्तान में। और अंत में बार-बार धर्म का नाम लेकर पूरे देश का डब्बा गोल कर दिया जाता है। उसके बारे में अभी दो सेकंड में बात करते हैं, पर यहां पर जानना इंपॉर्टेंट है कि काफी स्कॉलर्स के मुताबिक जब भी किसी देश की पॉलिटिक्स में इतना फंडामेंटलिज्म आप घुसाने की कोशिश करोगे, चाहे उसका कुछ टाइम के लिए इंप्रेसिव ग्रोथ या इंप्रेसिव रिजल्ट दिखे या स्ट्रेंथनिंग दिखे, अंत में ये वन नेशन वन एवरीथिंग का दीमक किसी भी देश को खत्म ही कर देता है। 1960s में पाकिस्तान में इंप्रेसिव ग्रोथ जरूर हुआ था, पाकिस्तान में इकोनॉमिक मिरेकल तो हुआ था, मगर इस ग्रोथ की पाकिस्तान के अंदर ही बहुत सारे लोग आलोचना करते थे क्योंकि इस मॉडल में काफी कॉन्ट्रडिक्शंस थे। पहला ये कि ये ग्रोथ और तरक्की थी बस कुछ ही लोगों और कुछ ही रीजन्स में कॉन्सेंट्रेटेड थी, इकोनॉमिक इनइक्वालिटी भर भर कर थी। कराची जैसे शहर में और पाकिस्तान पंजाब में तरक्की थी, ग्रोथ थी, नो डिबेट, मगर बलोचिस्तान में, ईस्ट पाकिस्तान में कंगाली की हालत थी। ग्रोथ में बहुत ज्यादा रीजनल इनइक्वालिटी थी और इनकम इनइक्वालिटी थी। हां, शायद कराची के सड़कों में फैंसी गाड़ियां, इंपोर्टेड गाड़ियां चल रही थी, लेकिन पेपर पर ही ग्रोथ था, ग्राउंड पर नजर नहीं आ रहा था पूरे पाकिस्तान में। इसीलिए लेबर स्ट्राइक्स, प्रोटेस्ट आम बातें होने लगी। अप्रैल 21 1960।
में डॉक्टर महबूबुल हक ने उस टाइम पे पाकिस्तान प्लानिंग कमीशन के वो चीफ इकोनॉमिस्ट थे और उन्होंने कुछ बौखला देने वाले आंकड़े सामने रखे। उनके कैलकुलेशंस के मुताबिक पाकिस्तान के 22 रिचेस्ट फैमिलीज पाकिस्तान की 66% इंडस्ट्री को कंट्रोल कर रही थी और यही 22 रईस परिवार पाकिस्तान के बैंकिंग और इंश्योरेंस इंडस्ट्री का 87% वो उन्होंने कंट्रोल संभाल के रखा था, 87%। अब American financial institutions Pakistan political elite के साथ तो काम कर ही रहे थे, they were in bed with them, उनको इन नंबर से तो कोई खास प्रॉब्लम नहीं थी। ठीक है, शुरुआत में कैपिटलिस्ट development अनइवन होता है, कुछ लोग बहुत ज्यादा अमीर हो जाते हैं, कुछ लोग बहुत ज्यादा गरीब हो जाते हैं, लेकिन अंत में इस सब में होता है भला लोगों का, क्योंकि भाई अरे भाई लोग ऊपर से रिच होते हैं, फिर नीचे लोगों को पैसा मिलता है। बचपन से हम ये थियोरी स्कूल में पढ़ते आए हैं, इसको trickle down effect economic theory में कहा जाता है, लेकिन कभी ये दिखता नहीं है क्योंकि पूंजीपति पहले तो अपना पेट भर लेते हैं, सारा पानी पी लेते हैं, फिर नलका बंद कर देते हैं, ट्रिकल डाउन कुछ नहीं होता है। और ऐसा ही ग्रोथ अगर पाकिस्तान में हुआ होता तो शायद अमेरिकन एड की इतने सालों तक और इतने खरबों की एड जरूरत नहीं पड़ती। और शायद, शायद ऐसा हो भी सकता था, हो सकता था कि पाकिस्तान तरक्की कर लेता अमीर के साथ भी, लेकिन गरीब ऊपर थोड़ा आ जाता। लेकिन जो पाकिस्तान की फंडामेंटलिज्म की प्रॉब्लम थी, जो बुनियादी इशू थी, उसी ने ही पाकिस्तान को डिस्ट्रॉय किया। कहीं ना कहीं उसी डेकेड ऑफ ग्रोथ, उसी 1965 के बाद से ही डाउनटर्न शुरू हो गया था, जब पाकिस्तान ने India से कश्मीर छीनने की कोशिश की और बुरी तरीके से असफल रहा। इस हार के बाद आर्मी की पॉलिटिकल कंट्रोल, उस पर सवाल उठने लगे कि भाई इलेक्शन कब करवाओगे, क्योंकि कब तक पाकिस्तान को आप जनरल इलेक्शन नहीं दोगे, कब तक आप खतरे में हैं चिल्लाते रहोगे, जबकि India ने 1952 से ही रेगुलरली इलेक्शन करा रहा है, आप क्यों नहीं करा पा रहे हो dear Pakistan army. Income inequality के खिलाफ भी प्रोटेस्ट शुरू हो गए थे। वेस्ट पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी ऑफ पाकिस्तान के नेतृत्व में और ईस्ट पाकिस्तान में आवामी लीग और शेख मुजीबुर रहमान के नेतृत्व में ये सारे प्रोटेस्ट हो रहे थे। इंक्लूसिव development के साथ साथ मुजीबुर रहमान और आवामी लीग एक और बहुत बड़ी डिमांड रखती है, वन नेशन वन लैंग्वेज और one nation one leader policy को रद्द किया जाए, कि ईस्ट पाकिस्तान को अपने अधिकार मिले, अपने लैंग्वेज राइट्स मिले, कल्चरल राइट्स मिले। ईस्ट पाकिस्तान में सोशलिस्ट पार्टीज का ज्यादा इंफ्लुएंस था, वो चाहती थी कि उनको अपना खुद का इकोनॉमिक मॉडल इंडिपेंडेंट तरीके से उनको लागू करने दिया जाए। One nation one economic model उन्होंने ठुकरा दिया। तो वन नेशन वन कल्चर की पॉलिसी जो थी, जिसके तहत पाकिस्तान सरकार ने टैगोर के राइटिंग्स को एंटी पाकिस्तान प्रो हिंदू बुलाकर बैन कर दिया था, ऐसी बेवकूफ वाली हरकतों के खिलाफ भी ईस्ट पाकिस्तान में एक मुहिम छिड़ गई।
मगर तानाशाह तो तानाशाह है, अब वो किसकी सुनने वाले हैं? ayub khan तो फॉरेन एड के बलबूते पर GDP नंबर्स को बस इंक्रीज करना जानते थे और कुछ रीजन्स और कुछ फैमिलीज का भला करना जानते थे, मगर इंक्लूसिव और डेमोग्राफिक ग्रोथ क्या होती थी यह तो उसे मालूम नहीं था। यही सबसे बड़ा डिफरेंस बनता है Pakistan और India के बीच में कि Pakistan में कभी भी एक इंक्लूसिव डेमोक्रेटिक स्पेस नहीं था, आज भी नहीं है। ayub khan ने मुजीबुर रहमान को एंटी नेशनल कम्युनिस्ट कहकर 1967 में उनको जेल में डाल दिया। ईस्ट Pakistan में बहुत बड़े लेवल पर प्रोटेस्ट होने लगे। वेस्ट Pakistan माने आज का Pakistan में भी इन, इन इनकम इनइक्वालिटी तो काफी थी, उसके वजह से स्ट्राइक्स और प्रदर्शन भी होने लगे। दबाव में आकर ayub khan ने चुनाव का तो ऐलान कर दिया। 1947 में जो Pakistan आजाद हुआ था उसका पहला जनरल इलेक्शन होता है 1970 में। टोटल सीट्स 300, मेजॉरिटी मार्क 151। आवामी लीग ने ईस्ट Pakistan में क्लीन इलेक्शन स्वीप किया, 167 सीट्स अपने लिए की, यानी कि क्लियर मेजॉरिटी। इतना 111 चिल्लाने वाली पार्टी उसको मेजॉरिटी नहीं मिली। किसको मिली? वो पार्टी जो फेडरलिज्म, सोशलिज्म, लिंग्विस्टिक राइट्स और डाइवर्सिटी की बातें करती थी। वेस्ट Pakistan की political elite, People's Party of Pakistan PPP जैसे प्रो डेमोक्रेसी पार्टीज, ये कोई भी इनमें से नहीं चाहता था कि ईस्ट Pakistan से मुजीबुर रहमान आए और आवामी लीग पूरे Pakistan पर राज करे, फेडरल सरकार को कंट्रोल करे। पीपीपी के लीडर जुल्फिकार अली भुट्टो ने आर्मी जनरल याह्या खान के साथ हाथ मिलाया, मार्शल लॉ डिक्लेयर कर दिया गया और Pakistan का कट्टरवाद अब एकदम क्लाइमैक्स पर पहुंच गया विथ ऑपरेशन सर्चलाइट। मार्च 1971 में आर्मी को ईस्ट Pakistan भेजा गया पॉलिटिकल लीडर्स को अरेस्ट करने के लिए और मार्च 25 से एक मास मर्डर कैंपेन शुरू किया। याह्या खान ने खुद ऑर्डर दिया, 30 लाख बंगालियों को मार दो, बाकी सब हमारे गुलाम बनकर रहेंगे। जब इंदिरा गांधी ने यूएस प्रेसिडेंट निक्सन को एक लेटर लिखा कि भाई इस जेनोसाइड को आप इमीडिएटली रोकें, उस लेटर के बारे में किसिंजर ने निक्सन से कहा कि कुछ रिप्लाई देने की जरूरत नहीं है, हम याह्या खान को खुश रखेंगे। निक्सन ने भी जवाब दिया, good, go ahead, the Indians what they really need is a mass famine. अगर मास फैमिन नहीं तो कम से कम वो एक और जंग में फंस जाए। किसिंजर ने हां में हां मिलाया, कहा कि इंडियंस आर हरामजादे, दे आर सच बास्टर्ड्स। वही किसिंजर 100 साल की उम्र में अभी भगवान को प्यारे हुए। दुनिया भर में बहुत सारे लोग आज उनकी ऑबिचुरी में लिखते हैं कि एक वॉर क्रिमिनल मारा गया है। खैर वो अलग स्टोरी है। अमेरिका की मदद के साथ पाकिस्तानी आर्मी ने 5 लाख के आसपास बांग्लादेशियों को मारा जरूर, लाखों का रेप हुआ, कुल 1 करोड़ बांग्लादेशी रेफ्यूजीज India भाग आए अपनी जान बचाकर। बंगाल पॉलिटिकल एक्टिविस्ट्स और कम्युनिस्ट के साथ साथ हिंदुओं को भी खास करके टारगेट किया गया। बहुत बड़े लेवल पर एक एंटी हिंदू कत्लेआम हुआ था।
पर अंत में इंदिरा गांधी ने मिलिट्री इंटरवेंशन किया, आर्मी हमारी भी उसमें इन्वॉल्व हुई, मुक्ति बाहिनी जो कि बांग्लादेशी फ्रीडम फाइटर्स थे उन्हें ट्रेन किया गया, पाकिस्तान के मिलिट्री को हराया गया, बांग्लादेश आजाद हुआ। One nation one religion one model one language one leader, जो ये जो कट्टरवाद का ये जो पागलपन था उसका नतीजा ये हुआ कि लाखों की मौत हुई और पाकिस्तान के दो टुकड़े हुए। अब ऐसे कंप्लीट सिविल वॉर के बाद किसी भी देश को वापस उभरना उसके लिए मुश्किल होता, क्योंकि वो दो में बढ़ गया। ईस्ट पाकिस्तान के अलग होने के बाद पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी ट्रेड डेफिसिट क्राइसिस उत्पन्न होनी शुरू हुई। पाकिस्तान जो अपनी इकोनॉमी को सस्टेन करने के लिए बहुत बड़े अमाउंट ऑफ कमोडिटीज को इंपोर्ट करने लगा, जो इंपोर्ट्स फॉर एग्जांपल 1971 में 638 मिलियन डॉलर्स की थी, वो सिर्फ कुछ ही सालों में 1977 में जाकर 2.32 बिलियन डॉलर्स तक पहुंच गई। इस टाइम पीरियड में एक्सपोर्ट वैल्यू भी बढ़ती है, पर इतनी नहीं कि ट्रेड डेफिसिट को कवर किया जाए। कुछ का मानना है कि इस टाइम से ही पाकिस्तान का बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस शुरू होता है, जो बार-बार उन्हें लोन लेने के लिए, हाथ फैलाने के लिए मजबूर कर देता है, जो कि आज तक जो ट्रेंड चलता आया है। इसकी वजह से भुट्टो की चुनी हुई सरकार अपने स्टेट सोशलिज्म मॉडल प्रोजेक्ट्स भी इंप्लीमेंट नहीं कर पाती है। 1977 तक इकोनॉमी की हालत काफी खराब हो चुकी है। इस्लामिस्ट पार्टी का इंफ्लुएंस अब धीरे-धीरे बढ़ता है और भुट्टो को चैलेंज करने लगता है। बड़े लेवल पर फिर से प्रोटेस्ट होने लगते हैं। 1977 में इलेक्शंस होते हैं जिसमें भुट्टो की पार्टी जीतती है, पर ऑपोजिशन रिगिंग का इल्जाम लगाती है और इस पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का हवाला देकर chief of army staff general Zia ul Haq Pakistan के दूसरे मिलिट्री कू को अंजाम देते हैं। इलेक्शंस रद्द कर दिए जाते हैं और देश में इस्लामीकरण का प्रोसेस जो होता है अब एकदम मजबूत बनने लगता है, क्योंकि जब आपके पास और कुछ दिखाने के लिए नहीं होता है तो आप धर्म का सहारा लेने लगते हो। जिया ने फिर से फॉरेन एड का रास्ता अपनाया, पाकिस्तान को अफगानिस्तान वॉर में इन्वॉल्व किया जिससे अमेरिका से पैसे मिले। जैसे ayub khan के दौर में हुआ था, ठीक वैसे ही एक बार फिर से अच्छे GDP नंबर्स रजिस्टर होते हैं, मगर इनइक्वालिटी की प्रॉब्लम जो थी वो वही की वही थी। और इस बार जिया ने पॉलिटिकल कंट्रोल के लिए इस्लामी कट्टरवाद को भर भर के सपोर्ट किया, अफगानिस्तान में और पाकिस्तान में भी। इस पूरे प्रोसेस में पाकिस्तान ने जिन मुजाहिदीन फोर्सेस को फंड किया और पनाह दी, उसका असर पाकिस्तान पर भी पड़ा। एक्सट्रीमिज्म और टेररिज्म के कल्चर को बढ़ावा मिला। जिस पाकिस्तान को वेस्टर्न मीडिया मॉडल स्टेट बुलाती थी 1965 में, उस पाकिस्तान को टेरर फाइनेंसिंग के आरोप के वजह से 2008 में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के ग्रे लिस्ट में डाल दिया। यानी वो देश जहां इंटरनेशनल पैसा अगर पहुंचे तो उसे टेरर एक्टिविटीज के लिए इस्तेमाल कर दिया जाता है। पाकिस्तान बस बाल बाल बचा था इंटरनेशनल कम्युनिटी ये कहे कि आप एक डेजिग्नेटेड टेरर स्टेट हो।
और आज तक Pakistan army extremism, IMF loan की चुंगल में ही बस फंसा हुआ है। बलोची मार्च पर क्रैकडाउन हो रहा है, पॉलिटिकल ऑपोजिशन को जेल कर दिया जा रहा है, आर्मी का कंट्रोल है, इन्फ्लेशन रेट्स बेकाबू हो रही हैं, आईएमएफ से बेल आउट की बिनती मांगी जा रही है और ट्रेड डेफिसिट तो इतना खराब है कि पाकिस्तान के federal minister for planning and development ने यहां तक कह दिया कि चाय पीना आप कम कर दीजिए क्योंकि देश में बहुत सारी चाय की पत्ती क्रेडिट पर, कर्जे पे इंपोर्ट हो रही है। शायद अगर एक इंक्लूसिव मॉडल अपना लिया होता पाकिस्तान ने वे बैक इन द 1960s तो, और 1960s से ही अगर ग्रोथ को इंक्लूसिव करके करने की कोशिश किया होता तो शायद आज रिजल्ट कुछ अलग होता। लेकिन बस ये one nation, one language, one culture, one model, one leader, ये जो रट लगा के रखी थी शुरुआत से ही, उसी के वजह से पाकिस्तान का बेड़ा गर्क होता है और डीके 1970 से ही शुरू हो जाता है। उसका जो प्रभाव होता है, जो इंपैक्ट होता है, वो कई दशक बाद दिखता है। पाकिस्तान की कहानी का गुनहगार सिर्फ एक ही है, कट्टरवाद, फंडामेंटलिज्म। समझदार वो है जो दूसरों की भूल से सीख ले। आज पूरे दुनिया में, चाहे वो इजराइल हो, तुर्की हो, ट्रंप का अमेरिका हो, ये कट्टरवादी सोच और इस विचारधारा से थोड़ा सा हमें चौकस रहना होगा, इस सोच को पहचानना होगा, उसके खिलाफ एक इंक्लूसिव सोसाइटी और इंक्लूसिव डेवलपमेंट की बात करना, यह बात जरूरी है, क्योंकि ऐसे सोच का नतीजा क्या होता है वो हमारे सामने है। उसके खिलाफ टाइम रहते हुए आवाज ना उठाना, उसका कितना खामियाजा होता है ये पाकिस्तान की आवाम आज आपको बता देगी। वो आवाम जो अभी अब ये कह रही है कि हां, राष्ट्रवाद और धर्म के नाम पर हमारा बेवकूफ बनाया गया है, खूब बनाया गया है, हमें कंगाल करके छोड़ा गया है, और डेमोक्रेसी की हालत अब ऐसी है कि अब अगर कोई आवाज उठा भी ले तो सिस्टम उसे गायब कर देती है। साल का पहला एपिसोड है, थोड़ा सा लंबा अगर हो गया हो और एंड में थोड़ा इमोशनल हो गया हो तो उसके लिए माफ करिएगा, लेकिन पा-, पूरी पाकिस्तान की हिस्ट्री एक एपिसोड में तो नहीं डाल सकते हैं, लेकिन कुछ एक कोशिश है कि जो ट्रेंड्स हैं दुनिया में क्या चल रहा है उसे हम समझें, उसे हम पहचानें और कम से कम साल के शुरुआत में एक प्लेज लें कि भाई एक अलर्ट सिटीजनरी होकर हम ये समझें कि कहां क्या गलत हुआ है और वो गलती हम फिर से ना दोहराएं।